आप सबका हमारे चैनल ग्यान्दर टेजर पर स्वावित हैं इस वीडियों में हम आपको बताने जा रहे हैं कि भई भिश्रम पितामा को भिश्रम पितामा के बारे में बताने का उशित है नहीं आइए भिश्रम पितामा का जो आखरी पल था वो इतना दुख भरा, दर्द से भरा हुआ क्यों था वानों के सहीया पे लेटना दर्द से कराना, वो दर्द जो उन्हें मिलता रहा काफी लंबे समय तक, अठारा दिन के आसपस तो उन्हें क्यों ये दर्द शिलना पड़ा, कौन से बुरे कर्म किये था उन्हें तो इस जन्दगी में जैसा अपने मा महरत पड़ा है, तो उनका जो करेक्टर था बिलकुल ही साप सुत्री छवी थी, धर्म परायन माना जाता है जो उन्होंने कह दिया, वो कह दिया पुरी जन्दगी उन्होंने विवाह नहीं किया, और अपना पूरा जीवन उन्होंने समर्पित कर दिया दुर्योधन को और उनके पुरी फैमिली को, फिर भी ऐसी दुखत मृत्तियों क्यों हुई वानुपिशियां पर उन्हें अपने मुक्ति का इंतजार करना पड़ा क्यों? कोई कारण होगा? पिछले हम कारण बताते हैं और ये कारण जो है, वो उनके पीछे के 101 चरम से रिलेटेड है देखे हमारा सनातन धर्म शिरू से ही कर्म की परधानता रही है और इसका स्टिक कर्त हमें माभारत गंद में देखने को मिलता है गीता में भगवान से किष्ण ने कर्म और उसके फल के बारे में विश्थार से बता है कि कैसे किसी भी प्राणी विसेश को उसके अच्छे बुरे कर्मों का फल भोग नहीं पड़ता है देखे गंगापु तो भिश्ण पितामा की माभारत में एहम भोमी का रही है और उनके भिश्ण प्रतिग्या से तो सभी भली बाती पर चीथ हैं आपको बताने के आवशक्ता नहीं तो भिश्ण पितामा अर्जुन के हाथों वानों के सहीया पर पहुंच गए युद्ध तो कई दिन तक और चलता है लेकिन भिश्ण घायल वस्था में उसी तरवानों पर बने रहे और फिर युद्ध समाप्ती के दस तिन बाद पांड़ो सहित जब श्रिकिष्ण पितामा भिश्ण से आश्रिवाद लेने पहुंचते हैं तो विश्ण पूछते हैं कि हे वस्थिव क्योंकि उन्हें उन्हें मालूम था उन्हें कि भई ये भगवान श्रिकिष्ण नहीं भगवान विश्ण है उन्हें मालूम था वो जानते थे कि सुर्य के उत्रायन होने पर प्रांत त्यागने से सद्गत ही प्राप्त होती है और ऐसा करने से निमोक्ष की प्राप्त ही हो जाएगी और वो ऐसा अपने पिता की दौारा दिये कि एक शामृत्यू वर्दान के कारणी कर पाये थे और जब तक वो सहीया पे लेटे रहे तक तो वो सोचते हैं कि भाई मैंने पाप क्या किया है कौन से बुरे कर्म किया है पर उन्हें जवाब नहीं मिलता है तो जब भगवान से किशन आते हैं मिलते तो पूछते हैं कि है मदसुदन मुझे अपने अब तक के जीवन के पिछले सौ जनम याद है और अपने उन सौ जनमों के कर्मों का भी अस्वर्ण है उन्हें तो अद्भुष शक्ति थी पुछाते थे पूरा महाबरत युद्ध समाप्त कर सकते थे और कहते हैं कि मैंने कोई पाप की नहीं किया है फिर विदाता ने मुझे इस असहनिये पीड़ा को सहने के लिए क्यों चुनाया है तो भगवान से कर्ष्ण मुस्कुराते है कहते हैं कि पितामा आपने सही कहा कि 100 जन्मों में आपने कभी किसी को कष्ट नहीं दिया लेकिन 101 जन्म पुर्ण में जो आपको याद नहीं है वो इस जन्म की तरह ही आपने तब भी एक राजबस में जन्म लिया था और उस से में आप युग राज दे अभी जो 100 जन्म है वो सौजन में हमेशा अपने अच्छी जगा पे जम लिया है, राजगरानों में जम लिया है और आपने इतने अच्छे कर्म किये हैं, इतने अच्छे कर्म किये हैं कि पूछो मत तो पूछते हैं कि पर ये ऐसा मेसाथ क्यों हो रहा है तो कहते हैं कि एक बार 101 चन की बात कर रहे है भगवान से किशन शिकार खेल कर जंगल से निकल रहे थे तब ही आपके घोड़े के अगर भाग पर एक करकेंटा वरिचे से नीचे गिरा और आपने उसे अपने वान से उठा कर पीट के पीछे फेक दिया और वो बेरिया के पेड़ अथार्थ काटें तार रिक्ष पर जा गिरा जिसकी वज़ए से बेरियों के काटें उसके पीट में दस गए क्योंकि वो पीट के बल ही गिरा था उसके बाद करके इंटा जितना निकलने की कोशिश करता उतने ही काटे उसके पीट में चुप जाते और इस प्रकार करके इंटा 18 दिनों तक तड़पता रहा और इश्वर से यह प्रात्ना करता रहा जिस तरह से मैं तरब तरब कर मृत्य को पराप्त हो रहा हूँ ठीक उसी प्रकार मुझे साल में पहुचाने वाली वराज का भी होगा तो भगवान सिरकृष्ण कहते हैं कि पहले भी आपने एक राजवनस में ही चम लिया था और आपनी कर्म हमेशा अच्छे किये हैं आपके पुन कर्म ऐसे थे कि आपका पुना जनम बारंबार राज परिवारों में होता रहा और उस करकेंटे का श्राप यथारत नहीं हो पाया प्रन्तोईस जनम में हस्तिनापूर की राजस्वा में सब के सामने दुरौपती का चीरहरन होता है देखते रहे और आप मूप दर्शर मन कर देखते रहे जबकि आप चाहते तो अत्याचार होने से रोक सकते थे विश्म पितामा रोक सकते थे के सामने कोई कुछ नहीं बोल सकता था करन की भी ववकात नहीं थी कि वो विश्म पितामा के सामने टिक पाते आप सक्षम थे लेकिन आपने फिर भी दुर्योदन और दुस्सासन को नहीं रोका इसी करन पितामा आपकी सारे पुन्यकर्म छीन हो गये और करकेंटा का श्राप आप पर लाग हो गया प्रवान सिर्किष्णारी कहते हैं कि हे गंगा पुत जिस समस्था में आज आज आप तरड़ पड़े हैं यह आपके सौ जनम पुर्व के इस कर्ट का ही फल है इस मृत्य लोक में जम लेने वाला परतेक मनुष्य को अपने कर्मों का फल कभी न कभी भोगना ही पड़ता है याद रखें कि प्रकिर्थी सर्वो पर ही है और इसका न्याय आज नहीं पुकल होकर ही रहता है इसलिए प्रिथी पर निवास करने वाले परतेक प्रानी और जीव जन्तों को जो भी भूगना पड़ता है वो उसे अपने ही कर्मों के अनुसार मिलता है इसके अलावा भगवान से क्रिशन कहते है कि आप अपने पिछले जनमे वसू भी थे वो तो खेर एक अलग कहान ही है वहाँ भी आपको शार्फ मिलाता और आप इस जनम में आया हो तो यही कारन था अपने कर्मों का फल उन्हें भुगतना प्राई तो धन्यवाद आप सबका हमारे चैनल पे स्वाकत है आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीचिए